मनी फ्रेंड्स मेरे चैनल में आप सभी को स्वागत हैं होपलि आप सो बहुत आच्छे होंगे फ्रेंड्स देखिया हमारा जो बानाना का ट्री है ना बानाना का पैड काफी ज्यादा लंबा हो गया यह दिखें जलने के लिए इस इलाक़ जो है वो साफ हो रहा इंगें पूरा इधरी लकड़ी था ना इसको निकाल तेए अधरी इला का जो साफ हो गया है तूश्व जादा दिन लकडी रहेगा ना उसमें साम बगरा घुसके रहते हैं इस बज़े से बहुत जागा डल लगता है तो साइद एक महिना दो महिना में इस जो एरिया वो साफ होता है तो देखिए अभी ये साफ हो गया है और ये सब लकडी लाके इधरी रखना है रखने के बार में दिख देते हैं वास और इधर थोड़ा अच्छा हवा दे रहे है फूल भी हुआ है रिखें ये वाला ये हो रखाए है इधर भी एक ना हमारा पानी का टेप है लेकिन लकडी रह जाता है ना इस बज़े से पानी का टेप जो है वो छुप जा रहा है इधर में ये है तो जल्यों अब भी घर के साथ चलते है और इधर भी एक वास्रूम है इधर लेकिन ये यूस में नहीं आता है क्यूंकि उधर दो दो वास्रूम हो गए आगे साइट में तो ये पिछे साइट हो जाता है इस बज़े से इसको हम लोग पर मतलब अनकर करके रखे हुए है गार बुगन आत अगे न llegó है अगे उनका टाइम हो गया वाग्य अजेघ लेटे देंगे टेवाग एज घिटी दवाग एजिटे वाग एजड़ आइए देखो देंगे तेंगे दिशे आगें एजड़ेशे वागें आध चोड़ो मुझे छोड़ो जोड़ों ना लागगी ना आ आ आ आ आ नाई को नाई अच्ची ठाव भबकांगा अच्ची पाव है अच्ची स्वभी जो मैंने दिखाई लकडी का एरिया में थोड़ा नीची जो है सिमेट का बूरी और थोड़ा ब्लीचिंग डाल दे क्योंगी ब्लीचिंग डालने से साम बगरा नहीं आएंगे किडा मोकडा नहीं रुकेंगे क्योंगी लकडी जो बहुत ज़्यादा रहे जाता है उसका लीचे फिर बिच्छू और साप ये चिंटिया बगरा रहते इस बज़े से पहले ब्लीचिंग डाल दिये है और काफी दिने से ही चल जाएगा ज्यादन साप के लिए डल लगता है क्योंगी पीछी साइट है तो मतलब लकडी के अंदर साप गुश जाते है आप जब लकडी लाने के लिए जाओगे तो साप बगरा निकलते इसलिए और मैंने अभी आई हूं पानी लेने के लिए फ्रेंड्स अदि में ब्रेटफास्ट बना रही हूं और ब्रेटफास्ट में डोसा बना रही हूं मशाला डोसा तो जो आलू का चटनी होता है न वो काल बनाई थी आलू हटता है तो उससे थोड़ा बस गया था इसलिए मैं उसको डोसा में यूज कर रही हूं और प्रमाटल का चटनी भी बश हमारा मसावरा डोसा और चटनी ब्रेटफास्ट में है तो चलिए पहले जो है न मैं डोसा बना लेती हूं सब्सक्राइब साबकारा में जो आज बहुत थी पहित तेज आवा चल रहे हैं हाबा जैसे दे रहें इसी गर्मी हो रहे है अं गर्मी की बज़की जो है कापी ज्यादा रहा है बहुत ज्यादा हो रहा है को कि झाल झाल फ्रेंड्स अभी हम मा बेटो ना चट के ऊपर आए है निम का कड़ी ना उतोरने के लिए इधर देखिए इधर एक जूसका इसको क्या बोलते बाबा क्या बोलते इसको वह बोलते इसको ब्राद कर देखिए ना डली को हम तोड के रखे गए थे और उसका फोल निकालना है य değ हमारा ट्रडिशनल खाना होता है मतलब कोई-कोई खाते कोई-कोई नहीं खाते क्यूंकि नीम का मपता ऐसे भी तीता है oret ब्रभ्रेज फूदाटेई हैं तो मा बेटो अभी दोनों इसका जो फूल है इसा में तोड़ तोड़के रखेंगे आज तो नहीं बनाऊंगी इसको कल बनाऊंगी जिसको सब सुत्रा करके फीज में डाल दूंगी फीज जब काल बनाना है कि जलो नीचे लेके जाते क्यूंकि इधर ना मतलब धूप हो रहा है बैठना मुस्किल है ही फूल निकल जा रहा है थो निकल जारा है यह इस आछ अच्छा आई देया है आपको लुक्ता तो जाए एक दिया रिखते है चुला के उस तरफ जा रहा है मुझे उड़ा के लगए चला हम नीचे चलते है इस दूप के बज़े से न हम लोग फोल नहीं तो पाइसली ओम ने उसका जो डली उसको नीचे फेग दिया और बाबा यह ले जाओ जो कप्रा सुखिया है उसको लेके जाते हैं दो तीन बार चत के उपर आना पड़ेगा क्योंकि साड़ी बगरा दो सुखिया है और मोटे मोटे कप्रा जो यह बोली सुखा है तो इसलिए ले जाते हैं इसको हम मा बेटो दोनों फूल नहीं तोड़ पाई इसलिए डॉली को नीचे फेके नीचे आगे धूप के बज़े से ना बैठा नहीं जा रहा था और सुखे में देखा रही थी जहां पर हमरा लकडी था उस एरिया देखे साप करके जितना सारा लकडी था उसको हम भर लिये है और जब लकडी इधर उधर होके था लग रहा था बहुँ जादा लकडी है लेकिन अभी साप हो गया तो थोड़ा सा ही लग रहा है तो अभी देखे बकट में धुला रही हूँ पानी भर लूँगी फिर पापा जी देखते थे पानी नहीं ही तो ओभी भर के रख लेते थे इस बज़े से बकट जो है मैं नहीं धुला बाती थी आज मैंने सोचा नहीं पहले जो है ना लॉंच बनाने से पहले ये काम कर लेती हूँ नहीं तो फिर ना कोई पानी भर के रख लेंगे तो इनको मीक्स करके सबजी बना रही हूं बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है तो पहले परबल और आलू को अलग अलग करके नमग हल्दी डालके मैंने फ्राई करके निकाल दिया हूं और अभी स्वयवीन को थोड़ा सा बास तेल डालके उसमें भी नमग हल्दी बराबर डा करना है कि तीनों चीज में थोड़ा थोड़ा सा नमगर हल्दी डालके हम फ्राई करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा फ्रेंड्स अभी देखिए दो ठोटेज पता डाल दिया अध्रकले सुनका पेस्ट अभी मैंने जो है वो प्याज पेस्ट डाल रूब ऐसे ही तरीक अधिर सब्सक्राइब तरीक बन रहा है और मॉस्ति चल रहा है अब जो जो दिश बनाओंगे वह सब मैं टेस्ट करने वाला है और एक परके कटोरी लूँगा कभी कभी मेरा मन में यह आता है मेरा समझ में बिल्कुल नहीं आ रहा है सोसुराल जो है वो अपना है या पराया है अगर आप लोग का समझ में है तो प्लीज मुझे कमेंट्स करके बताईएगा अजिस टाइब में आप लोग को दिखा रही थी लकडी हमारा कहां पर रहता है और हम कैसे साफसफाई करते वो सारे चीज ना में जब सूट कर रही थी तब ओ माय के मुझे बार बार बोल रहा था मामा जी ये सारे चीज मत दिखा वाचा नहीं लग रहा है तो मैंने उसको सम सरम करना है क्योंकि हम तो काम कर रहे ना चोरी तो नहीं कर रहे और मेरा ब्लाग में कोई दिखावट नहीं है मेरा रियर लाइफ में जो जो हो रहा है और रियर लाइफ में मैं क्या काम करती है वो सारे चीज आप लोग को दिखा रही हूं से आर कर रही हूं और काफी फ्र प्रेंट यह जोए का उम का यह आज शूल गया है तो चलिए फ्रेंट साजना और ब्लॉग कांटिनूनी कर पाऊंगे काम भी ज्यादा हो गया थोड़ा टाइड लग रहा है लॉन्स खाने के वाद थोड़ा टाइम सो जाओंगी तो मुझा अच्छा लगेगा तो चलिए फ्रेंट साज का ब्लॉग इंग पेंट करती हूं नेक्स्ट ब्लॉग में मिलूंगी और असका ब्लॉग अगर आप लोग कमेंट करके बताएं बताने से में वही ब्लॉग ना बनाने के लिए कुसिस करेंगी तो चलिए प्रेंटिंग बाई बाई